श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 10 अगस्त 2024 के दिन पड़ रही है सावन महीने की षष्ठी तिथि। इसीलिए दोस्तों, इस दिन का महत्व बहुत ही ज्यादा बड़ा होता है और इस दिन आप लोगों को पांच काली मिर्च के दाने वाला उपाय जरूर करना चाहिए, जो कि पंडित जी ने अपनी अभी की ही कथा में यहां पर बताया हुआ है। तो दोस्तों, इस उपाय को आपको कैसे करना है, कब करना है, कहां पर करना है और उपाय को करते समय आपको कि किन बातों का ध्यान रखना है, यह सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए, यह दिन इतना खास होता है, इतना महत्वपूर्ण होता है, देखा गया है कभी कभी बड़े बड़े पूजा पाठ अनुष्ठान से जो मनोकामना पूर्ण नहीं होती है, वह 10 अगस्त 2024 सावन के तीसरे शनिवार के दिन एक छोटे से उपाय करने से ही आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। और बहुत सारे लोगों ने इस उपाय को किया भी है और उनको इस उपाय को करने का फल भी जरूर मिला है। अगर आप लोग भी इस उपाय को आज 10 अगस्त 2024 सावन के तीसरे शनिवार के दिन करना चाहते हैं तो आप इस उपाय को पहले अच्छे से समझ लेना, सुन लेना, उसके बाद करना, आपको इस उपाय का फल जरूर मिलेगा। और इस उपाय को करने से आपके घर में चाहे किसी भी प्रकार की दुख और समस्या क्यों ना चल रही हो, आपको उसका कारण भी नहीं नहीं पता है कि भाई यह समस्या किस कारण से चल रही है, उसका कुछ भी कारण हो सकता है, जैसे पितृदोष हो सकता है या किसी भी तरह का मंगल दोष भी हो सकता है, और भी बहुत तरह के दोष होते हैं, कुछ भी हो सकता है। पर आपको इस उपाय को करने के लिए अपने दोष को पता लगाने की भी जरूरत नहीं है। 10 अगस्त 2024 सावन के तीसरे शनिवार के दिन इस पांच काली मिर्च के दाने वाला उपाय को आप लोगों को कर लेना है दोस्तों। अब हम समझते हैं इस वाले उपाय को हमें करना किस समय है। तो सबसे पहली बात दोस्तों, हम समझते हैं कि यह पांच काली मिर्च के दाने वाला उपाय करना किसको है। तो देखिए, यहां पर सीधी सी बात है कि यह पांच काली मिर्च वाला उपाय जो उपाय है, यह किस लिए किया जा रहा है? यह मनोकामना को पूर्ण करने के लिए किया जा रहा है या आपके जीवन में जो दुख और परेशानियां हैं उनको दूर करने के लिए किया जा रहा है, या आपका कोई बड़ा काम है जो कि नहीं हो पा रहा है, आप उसके लिए इस उपाय को कर सकते हो। तो सीधी सी बात यह है कि आप अपनी किसी भी प्रकार की मनोकामना के लिए इस वाले उपाय को कर सकते हो। तो यह उपाय वह व्यक्ति कर सकता है जिस व्यक्ति को अपनी किसी भी प्रकार की मनोकामना भगवान शिव जी से पूर्ण करवानी हो।
और अगर कोई भी माताएं बहनें जो है अपने घर की सुख और शांति के लिए, घर में धन समृद्धि को बढ़ाने के लिए वाला उपाय करना चाहती हैं, तो घर की जो बड़ी माताएं बहनें होंगी वह इस पांच काली मिर्च के दाने वाला उपाय को विशेष रूप से करें, क्योंकि माताएं बहनें घर की लक्ष्मी होती हैं और जब घर की लक्ष्मी कोई विशेष उपाय करती है तो उसका फल ही बहुत जल्दी मिल जाता है और बहुत बड़ा होकर मिलता है। अन्यथा इस उपाय को कोई भी व्यक्ति कर सकता है, चाहे वह बड़ा हो, चाहे वह छोटा हो, चाहे वह बच्चा हो। जिस व्यक्ति को यह पांच काली मिर्च के दाने वाला उपाय समझ आ गया, वह व्यक्ति इस पांच काली मिर्च वाला उपाय को सावन के तीसरे शनिवार के दिन जरूर करें, क्योंकि उसको इस उपाय को फल बहुत ही जल्दी मिल जाएगा। क्योंकि 10 अगस्त 2024 सावन के तीसरे शनिवार के दिन भगवान शिव जी बहुत आसानी से प्रसन्न हो जाते हैं। तो आइए अब हम समझते हैं कि इस पांच काली मिर्च के दाने वाला उपाय को आपको करना कैसे है और इस उपाय को करने का जो समय है वह क्या है। तो देखिए, इस 10 अगस्त 2024 सावन के तीसरे शनिवार के दिन किए जाने वाले यह पांच काली मिर्च के दाने वाला जो उपाय है, यह मुख्य रूप से शाम के समय का रहेगा, प्रदोष काल का रहेगा। अब भाई, प्रदोष काल का समय भी एक बहुत ही लोगों के मन में प्रश्न बन जाता है कि भाई यह समय होता कब है, कितने बजे से लेकर कितने बजे यह समय होता है, ताकि हमें उपाय के लिए जो है करने का समय पता लग जाए। तो हम आपको बता दें, प्रदोष काल का जो एक समय होता है, शाम का समय, वो होता है शाम के छह बजे से लेकर शाम के सात बजे के बीच का। इस समय के बीच में आप उपाय को करेंगे तो आपको उस उपाय का जरूर फल मिलेगा। तो शाम के छह बजे से लेकर शाम के सात बजे के बीच में आप लोग इस पांच काली मिर्च के दाने वाला जो उपाय को कर सकते हो। तो ढैया, बहुत सारे लोग यहाँ पर ये प्रश्न भी जरूर करेंगे कि भाई हम तो नौकरी पर जाते हैं, हम अपनी ड्यूटी पर जाते हैं और आने में हमें देर हो जाती है, तो उस जगह पर हमें क्या करना चाहिए। तो देखिए, उन लोगों को भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप लोग इस उपाय को शाम के समय प्रदोष काल में कर रहे हैं और अगर आप आने में देरी भी हो जाती है, आप आपको आने में सात बजे तक आप नहीं पहुंच पाते हो, तो भाई आप सात या रात आठ बजे तक भी अगर उपाय को करोगे तो भी चल जाएगा। और अगर इस इससे भी थोड़ा देर हो जाती तो भी आप उपाय को कर सकते हो, क्योंकि 10 अगस्त 2024 सावन के तीसरे शनिवार का दिन है। यह दिन बहुत ही कम आता है, पूरे साल भर में एक बार। इसलिए जब आपको मकान मिल जाए, जब आप इस उपाय को जरूर कर लेना। कोई भी उपाय हो, आप कभी भी कर सकते हो।
सावन के तीसरे शनिवार के दिन बस कोशिश करना कि समय के थोड़ा मतलब अंतर्गत ही कर लो, पर किसी कारणवश अगर ना कर पाओ तो फिर आप थोड़ा देरी से भी कर सकते हो, आपको उपाय का फल जरूर मिलेगा। पूज्य गुरुजी ने कहा कि जब भी सावन के तीसरे शनिवार के दिन पड़ेगी तो आपको सिर्फ पांच काली मिर्च के दाने वाला उपाय करना है। इससे आपके जीवन में अगर धन वैभव की समस्या चल रही है, अगर आप रुपए पैसों के लिए बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं, आर्थिक तंगी चल रही है, कई कई बार आप प्रयास बहुत करते हैं, मेहनत बहुत करते हैं, लेकिन आपको धन प्राप्त नहीं हो पाता है, आप मेहनत करने के बावजूद भी सफल नहीं हो पाते हैं, आप अपने व्यापार में असफल हो जाते हैं, नौकरी करने के प्रयास में असफल हो जाते हैं, किसी भी कार्य में अगर आप असफल हो रहे हो या फिर आपको धन की हानि हो रही हो, तो गुरुजी ने कहा कि आपको यह छोटा सा उपाय इस सावन के तीसरे शनिवार की तिथि में जरूर करना चाहिए। तो चलिए जानते हैं इस विशेष उपाय के बारे में, लेकिन उससे पहले एक प्रार्थना, अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल वास्तुशास्त्र ज्ञान को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। आज का यह वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि सावन के तीसरे शनिवार की तिथि में किए जाने वाले तीन विशेष उपाय आज आपको इस वीडियो में बताए जाएंगे। यह उपाय आप अपनी समस्या के अनुसार कर सकते हैं। इन उपायों में आपको धन प्राप्ति के उपाय बताए जाएंगे, आपकी मनोकामना पूर्ति के उपाय बताए जाएंगे। जीवन में किसी भी प्रकार के संकट चल रहे हैं, समस्याएं चल रही हैं, तो उनको दूर करने के उपाय बताए जाएंगे। चलिए जानते हैं पूज्य गुरुजी द्वारा बताए गए सबसे पहले उपाय के बारे में। इस उपाय के लिए आपको सबसे पहले जरूरत पड़ेगी पांच काली मिर्च के दाने। अब पांच काली मिर्च के दाने सावन के तीसरे शनिवार की रात चुपचाप फेंक देना। यहां पर पांच काली मिर्च के दाने जीवन की हर कष्ट से मिल जाएगी आपको मुक्ति। भगवान शनिदेव जी के आशीर्वाद से पूरे जीवन काल होती रहेगी धन की वर्षा। दोस्तों, जो लोग अपने जीवन में धन को लेकर बहुत परेशान हैं, जिनके पास पैसा रुकता नहीं है, पैसा आता नहीं है, या फिर फिजूल खर्ची बहुत हो रही है, और ऐसा समझ लो कि घर में कर्ज की समस्याएं अगर बढ़ती चली जा रही हैं, तो आज के बाद आपके जीवन से धन से जुड़ी जितनी भी समस्याएं हैं वह दूर हो जाएंगी, क्योंकि आज की वीडियो में ऐसा उपाय आपके लिए लेकर आए हैं जिसमें कि सिर्फ काली मिर्च के पांच दाने आपको अपने घर में पर इस जगह फेंकने हैं, और यह पांच दाने फेंकने मात्र से ही आप रातों रात धनी और महाधनी भी बन जाते हैं। और भगवान शनिदेव की ऐसी कृपा मिलती है कि जीवन का बड़े से बड़ा दुख भी दूर हो जाता है।
तो देखिए, भगवान शनिदेव की कृपा अगर किसी व्यक्ति को मिल जाए ना, तो भले ही उसके जीवन में लाखों कष्ट लिखे हैं, लाखों दुख लिखे हैं, चाहे उसके जीवन में धन नहीं लिखा है, उसके जीवन में सुख नहीं लिखा खा है, बस शनिदेव की कृपा अगर कोई व्यक्ति प्राप्त कर लेना तो उसे अपने जीवन में हर प्रकार का सुख भी मिलता है, धन भी मिलता है और कर्ज जैसी बड़ी बड़ी समस्याएं भी जीवन से दूर हो जाती हैं। तो आज की वीडियो विशेषकर उन लोगों के लिए है जो बहुत ज्यादा धन को लेकर परेशान रहते हैं, कर्ज को लेकर परेशान रहते हैं, जिनकी आवश्यकताएं तक पूरी नहीं हो पाती हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले उपाय की, जो कि आपको शनिवार के दिन करना है। अच्छा, जो पहला उपाय आपको बताने जा रहे हैं हैं इस उपाय को करने से आपकी कुंडली में अगर शनि की कोई भी पीड़ा होगी, जैसे शनि की साढ़े साती है, शनि ढैया है, वो शांत हो जाएगी और भगवान शनिदेव की कृपा आपको मिलेगी। और भगवान शनिदेव की कोई भी महादशा आपकी कुंडली में चल रही है, शनि की साढ़े साती, शनि पीड़ा, शनि ढैया चल रही है, तो वो भी शांत होगी। तो देखिए आपको क्या करना है, आपको यहां पर थोड़ी सी काली मिर्च के दाने लेने हैं। कितने लेने हैं आप यहां पर ऐसे ही ले लें, ठीक है ना। यहां पर आपको काली मिर्च के दाने गिनने नहीं हैं। आप ग्यारह दाने भी ले सकते हैं, इक्कीस दाने भी ले सकते हैं, कितने भी काली मिर्च के दाने ले लें, थोड़े से लेने हैं। थोड़ी सी काली मिर्च के दाने आपको एक काले रंग के कपड़े में रखने हैं, साथ ही साथ उसके अंदर आपको कुछ पैसे भी रखने हैं। यहां पर आप एक रुपया भी रख सकते हैं, इक्कीस रुपए भी रख सकते हैं, इक्यावन रुपए रख सकते हैं, एक सौ एक रुपए भी आप रख सकते हैं। अब इसकी एक छोटी सी पोटली बना लेनी है और आज 10 अगस्त शनिवार के दिन आपको ऐसे मंदिर में जाना है जहां पर भगवान शनिदेव की कोई मूर्ति हो, कोई प्रतिमा हो। ऐसे मंदिर में आपको जाना है और मंदिर के बाहर जो ज़रूरतमंद लोग होते हैं वहां पर किसी भी एक व्यक्ति को आपको यह पूरी की पूरी पोटली दान कर देना है और दान करके अपने घर पर चले आना है। तो जो भी व्यक्ति इस उपाय को कर लेता है, भगवान शनिदेव तुरंत उस व्यक्ति से प्रसन्न होते हैं और शनि की पीड़ा भी शांत हो जाती है। चाहे शनि ढैया हो, शनि की साढ़े साथी हो, शनि की कोई भी महादशा आपकी कुंडली में क्यों ना चल रही हो। अच्छा, शनि की कोई पीड़ा आपको परेशान नहीं भी कर रही है ना, तो वैसे भी आपको हमेशा शनिदेव को प्रसन्न रखना चाहिए, क्योंकि इनकी कृपा जिसके साथ होती है, कभी भी उस घर परिवार पर, उस सदस्य पर, उसके जीवन पर कभी भी कोई संकट भगवान शनिदेव आने नहीं देते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं अब दूसरे उपाय की। पांच काली मिर्च के दाने आपको कहां पर फेंकने हैं, कहां रखने हैं और इस उपाय को कैसे करना है और कैसे यह उपाय आपको धनी से भी ज्यादा यानी महाधनी बना देगा। और जितनी भी पैसे को लेकर समस्याएं हैं, आपका आर्थिक पक्ष कमजोर हो रहा है, आप पैसा नहीं कमा पा रहे हैं, धन आपका बढ़ नहीं रहा है, है ना, तो ऐसी समस्याएं बिल्कुल आपके जीवन से दूर हो जाती हैं।
तो आज के टाइम पर हर व्यक्ति यही चाहता है कि उसे अधिक से अधिक धन मिले, लेकिन धन ही जब व्यक्ति के पास नहीं होता है तो वह अपनी छोटी छोटी आवश्यकताओं को भी पूरा नहीं कर पाता है। अब देखिए, आपने देखा होगा कोई कोई व्यक्ति मतलब कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि अचानक से ही रातों रात करोड़पति बन जाते हैं, रातों रात उनके पास पैसा आने लगता है, है ना? और एक तरफ ऐसे लोग भी होते हैं जो दिन रात मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं कि हम अपने जीवन में आगे बढ़ें, धन को प्राप्त करें, हमारे धन में वृद्धि हो, हमारा पैसा भी बढ़े, है ना? लेकिन बहुत से उपाय करने के बाद भी, बहुत कुछ करने के बाद भी उनके धन में वृद्धि नहीं होती, उनका पैसा बढ़ता ही नहीं है, है ना? और वो सोच भी नहीं पाते हैं, अंदाजा भी नहीं लगा पाते कि ऐसा क्यों हो रहा है। देखिए, सोचते तो बहुत कुछ है कि ऐसा करें वैसा करें, है ना, बहुत से उपाय करते हैं, लेकिन होता क्या है, कभी कभी बहुत सारे उपाय करने के बाद भी कुछ इसका असर नहीं होता, मतलब सफलता जीवन में नहीं मिलती, पैसा नहीं मिलता। अब ऐसा होता क्यों है, सबसे पहले आपको ये बता दें। तो तो देखिए, अगर आपके घर में चाहे तो आपको नजर लगी है, आपके पैसे को नजर लगी है, है ना? घर में कोई वास्तु दोष है या शनि की पीड़ाएं परेशान कर रही हैं या कुंडली में कोई ग्रह खराब है, इससे भी आपके जीवन पर बहुत असर पड़ता है। मतलब आपकी जो इनकम है, आपका जो पैसा है वो कम होता चला जाता है। आप धीरे धीरे करके अपने पैसे को खोते चले जाते हैं, आपकी तिजोरी धन से खाली होती चली जाती है, आपका व्यापार ठप पेड़ने लगता है, दुकान पर ग्राहक आना बंद हो जाते हैं, आपको नहीं समझ आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। देखिए, इसके पीछे नजर दो सबसे बड़ा कारण होता है। तो नजर अगर आपको लगी, आपके पैसे को लगी है, तो घर में बर्बादी होगी। अब इसे दूर करना है आपको काली मिर्च से, आपको पांच काली मिर्च के दाने के दाने लेने हैं। अच्छा, काली मिर्च जो है ये शनिदेव से जुड़ी हुई है क्योंकि इसका रंग काला होता है, ठीक है ना? जितनी भी काले रंग की वस्तुएं होती हैं वो शनिदेव को बहुत प्रिय होती हैं। तो काली मिर्च के आपको पांच दाने लेने हैं। अच्छा, दाने आप बिल्कुल यहां पर देख लेंगे कि एक भी काली मिर्च का दाना टूटा हुआ ना हो। अब आपके घर में जिस व्यक्ति को बहुत ज्यादा नजर लगी है, जिसके पास पैसा नहीं रुकता है, जो असफल है, उसके ऊपर से आपको सात बार, कितनी बार, सात बार घुमाना है। मतलब घड़ी की सुई को अगर हम उल्टी दिशा में घुमाएं हैं ना, तो इसको सात बार आपको घुमाना है, उतारना है, जिसे बहुत सारे लोग वारना भी बोलते हैं। तो उतारने के बाद यह वारनेस भी चौराहे पर और चार दिशाओं में एक एक दाना फेंक देना है। पांचवा दाना आपको ऊपर आसमान की तरफ उछाल देना है। अब देखिए, इस उपाय को करने के बाद आपको सीधे अपने घर पर आना है। पीछे मतलब हर जगह से, हर तरफ से आपके पास पैसा आना शुरू हो जाता है और आप रातों रात करोड़पति बन जाते हैं।
शनिदेव की कृपा भी यहां पर आपको मिलती है। जब इस उपाय को आप करते हैं और नजर दोष जैसे ही दूर होती है ना, आपके जीवन के लाखों करोड़ों कष्ट ऐसे ही दूर हो जाते हैं। तो जो लोग जीवन के कष्टों से बहुत परेशान हैं, वो लोग शनिवार के दिन इस उपाय को जरूर करें। यह बहुत ही उत्तम और बहुत ही अचूक उपाय है, क्योंकि आज का टाइम ही ऐसा है कि आपसे प्रसन्न रहने वाले लोग कम हैं, लेकिन आपसे अपसन्न मतलब जलने वाले लोग ज्यादा हैं। देखिए, आज का टाइम ऐसा है कि हर व्यक्ति आपको देखने में अच्छा लगेगा, लेकिन मन में वह क्या सोच रहा है इसका अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल है। सभी लोग एक जैसे नहीं होते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो नहीं चाहते आप जीवन में आगे बढ़े, धन प्राप्त करें, सफलता आपको मिले। तो ऐसे लोगों की जो सोच होती है, जो मन में कुछ सोचते हैं, सामने कुछ होते हैं, उनकी नज़र आपको लग जाती है। और जब नज़र लगती है तो घर में पैसा आना बंद हो जाता है, धन की बर्बादी शुरू हो जाती है, एक एक रुपए के लिए लोग परेशान रहने लगते हैं। तो ये ऐसा उपाय है जिसे करने से बड़े से बड़ा दुख, बड़ी से बड़ी नज़र आपके जीवन से दूर हो जाएगी और आप सफलता भी प्राप्त करेंगे, पैसा भी आपको मिलेगा। देखिए, जो लोग व्यापारी हैं, जिनकी कोई दुकान है, बिजनेस है, उन लोगों को तो विशेषकर यह उपाय करना चाहिए, क्योंकि बिजनेस में मद्दा आ जाता है जब व्यक्ति को नजर लग जाती है या कोई कुछ करा देता है, क्योंकि करा धरा भी अगर है तो इस उपाय को करने से तुरंत दूर होगा। साथ ही साथ शनिवार के दिन आपको छोटा सा यह तीसरा उपाय और करना है। देखिए, शनिदेव की कृपा अगर प्राप्त कर है ना, तो शनिदेव के मंदिर में जाकर आपको एक सरसों के तेल का दीपक जरूर लगाना है। चाहे तो भगवान शनिदेव के मंदिर में आप जाकर लगाएं या फिर पीपल के पेड़ के नीचे लगा दें। लगाना दीपक शाम को ही है। अब जो व्यक्ति भगवान शनिदेव के मंदिर में सरसों के तेल का दीपक लगाता है, चाहे तो पीपल के पेड़ के नीचे लगाता है, कभी भी भगवान शनिदेव उसके जीवन में दुख नहीं आने देते हैं। तो शनिदेव की तो कृपा ही ऐसी है जिस पर इनकी कृपा हो जाए ना, उसके जीवन में तो सिर्फ कल्याण ही कल्याण होता है, सुख होता है, धन होता है, वैभव होता है और दुख के लिए उसके जीवन में फिर कोई जगह नहीं होती है। तो हमेशा कोशिश करें कि शनिदेव कभी आपसे रुष्ट ना हो। अगर रुष्ट है भी, शनि की कोई पीड़ा चल भी रही है कुंडली में, तो काली मिर्च के ये टोटके, ये उपाय जरूर करें। हमेशा शनि की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, बेल आइकन को ऑल पर जरूर कर लें, जिससे कि आपको हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।